हेलो दोस्तो मैं डॉक्टर दुर्वान्शी मेरे यूटूब चैनल पे आपका बहुत स्थावब करती हूँ दोस्तो आज हम बात करेंगे घुनती कॉमन से समस्या मतलब की कब्स कब्सियत की समस्या जिसे इंगलिश में कॉंस्टिपेशन कहते है दोस्तो अगर काफी दिनों से परसन कब्सियत के समस्या से परिशान है तो उसे क्रोनिक कॉंस्टिपेशन कहते है तो दोस्तो जानते हैं इसकी सबसे अच्छी हूमियोपेटिक मेडिसिन दोस्तों नक्सवोमी का ये कबजियत के समस्या के लिए सबसे अच्छी होमियोपेथिक मेडिसीन है आप नक्सवोमी का 30 के 2-2 ड्रॉप दिन में 3 बार लीजिए इससे क्रोनिक से क्रोनिक कॉंस्टिपेशन बहुत ही अच्छे से ट्रीट हो जाएंगा दोस्तों नक्सवोमी का किस केसे में देते हैं तो अगर कोई परसन एडिक्टेड है कॉफी के लिए या फिर टोबैको के लिए या फिर अलकोहल के लिए उन केसे में नक्सवोमी का बहुत अच्छी काम करती है कॉफी टोबैको अलकोल के वज़े से अगर कॉंस्टिपेशन हो रहा है तो वो नक्सवोमिका से बहुत अच्छी तरीके से ट्रीट होंगा या फिर कोई परसन बहुत ही जादा हाईली स्पाइसी फूड खाता है बहुत जादा ओवरेटिंग कर रहा है और उसके वज़े से उसको कॉंस्टिपेशन हो रहा है तो उस केसे में भी नक्सवोमिका बहुत अच्छा काम करेंगी अगर परसन बहुत जादा सेडेंट्री हाबिट रखता है मतलब एक ही जगया पे बैठ्छे बैठ्छे वह पूरे दिन काम करता है बहुत जादा उसका जादा मेंटल एक्जर्शन पर से बहुत जादा स्टेसफूल है टेंशन है उसे टेंशन तो दोस्तों ये कुछ चोटी चोटी टिप्स हुई नक्सोमी का लेने के लिए अगर आपको डिटेल जान करी चाहिए तो कॉंटेक्ट किजिए मुझे और मैं आपको इसी के साथ में इसके वर्दर डोजस कैसे लगाना है कैसे देना है इसका भी आपको गाइडन्स करूंगी थाइडन्स करूंगी।